प्रदेश की मुख्य मंतरी शिवराज सिंग चोहान ने धार में आयोजित चुनावी जन सभा में कॉंग्रेस पर निशाना साथते हुए कहा कि कॉंग्रेस की नगर पाली का रहते हुए सुख सम्रद्धी नहीं आ सकती। हमने डेड़ करोर दूपे भीजे थे लेकिन आज तक यह पूरी नहीं हुई आजकल कमलनाच जी रोज ट्वीट करते हैं आपकी बार आया तो बेरोज़गारी भस्ता दूगा कर्ज माफ कर दूगा छात्र विक्ति दूगा कमलनाच जी आप तो जनता से माफी मागने का अभि तक गरो रोज ट्वीट करते हैं भी कहते हैं बच्छों को सीदे नोकरी दे दूगा, कभी कहते हैं पूरा किसानों का करदा माफ कर दूगा, अब मैं ये पुछना चाहता हूं कमलनाच अब ये तो आप ज्मेम ऊस्वास साल मैं आपने शेयों नहीं किया चौहान ने कहा कमलनाजी माफी माँगो क्योंकि आपने गरीब बेटियों को शादी में 50,000 रुपे देने का वादा किया था और मुकर गए माफी माँगो क्योंकि आपने बच्चों से लैप टॉप और स्मार्ट फोन चीन लिए कॉंग्रेस ने तो देश को बरबात कर दिया ये केवल जूट बोलते हैं कॉंग्रेस आई तो सारे काम ठप हो जाते हैं इसलिए आपसे प्रात्ना करने आया हूँ कि कॉंग्रेस के जहासे में मत आना चोहान ने कहा चुनाव तो एक बहाना था मामा को आपसे मिलने आना था भाजपा की सरकार समाज के हर वर्ग की सरकार है लिकिन हम गरीबों के लिए सबसे पहले काम करते हैं मैं आज वचन देता हूँ यहां जिनके भी वर्षों पुराने कबजे हैं उनको मैं पट्टा दिलवाओंगा में दाबी विज़ार दियोजना के हम पढ़ने में तेज विज़ार थी उनकी फीस भरवाया करते थे उनकी फीस भरवाना बंद कर दी माफी मांगो कांग्रेशियो सबह में CM शिवराज ने कहा मैं माफी चाहता हूँ मुझे यहां तीन बजे आना था मेरी गलती नहीं है हेलिकॉप्टर ही उड़ने के बाद डगमगाने लगा मैंने भी तै किया है कि हम धार तो जाएंगे ही मैं आप सभी को प्रणाम करता हूँ CM ने कहा अभी इन दौर में G.I.S में 15 लाग करोर दुपे से जादा का निवेश करने का वच्चा नुद्योग पती दे कर गए है इससे 29 लाग लोगों को रोजगार मिलेगा सरकारी भरती चालू है विकास की गंगा बह रही है मैं धार की जनता को कहना चाहता हूँ कि यहां Medical College खुला जाएगा आजपास नर्वदा मैया का पानी आ रहा है धार में भी आना चाहिए अभिया अभियान प्रारम भी किया जाएगा झालू है